हाई एवरिवन आज देखे आपके लिए एक और थालपोष्ट का प्यारासा पैटर्ण लेकर आए हूं देखे बहुत ही अच्छा लगता है इसे आप थालपोष्ट की जगा या टेबल मेट की जगा या दोर मेट की जगा कहीं भी यूज कर सकते हैं बहुत ही प्यारा सा देखिए बनकर आता है और इसको बनाना बहुत आसान है तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ पर टू कलर की पूल ली है यहाँ पर मैंने देखिए एक पिंग कलर दिया है इसमें और मैंने यहाँ पर एक ग्रीन कलर लिया है आप कोई सी भी दो कलर ले सकते हैं और इसके लिए हम यहाँ पर देखे 9 नमबर की नीडली है और यहाँ पर यह जो हमारी बूल इसमें लगी है वो 65 ग्राम लगी है यहाँ कि 65 ग्राम इसमें टोटल हमारी बूल लगी और काफी बड़ा बन गया है तो चलिए इसको बनाते हैं और इसके लिए देखिए हम यहाँ पर जो स्टिचिज रखेंगे वो ध्यान से देखेगा 4 की मल्टिपल से हमें इसमें स्टिचिज रखने हैं 4 की मल्टिपल से रखने के बाद आप इसमें 2 बंदे यानिके टू फंदे इसमे प्लस करेंगे तो आप कितना भी बड़ा बनाना चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं या फिर इससे छोटा बनाना चाहें तो छोटा भी बना सकते हैं बस आपको यहाँ पर 4 के multiple से और प्लस 2 इसमें add करने हैं तो चलिए इसको शुरू करते हैं तो यहाँ पर देखिए मैंने इससे टूटल 30 फंदों पर बनाया है यानिके 4 के multiple से मैंने इसमें 28 फंदे रखे और 2 फंदे इसमें मैंने प्लस कर दिया है यानिके 2 फंदे और यह इतना बड़ा बन कर आए आप चाहें तो इसे देखिए इसमें से अगर आप इसे छोटा बनाना चाहते हैं तो आप इसे 22 फंदों पर यानि 22 फंदों पर भी बना सकते हैं और आप इससे बड़ा बनाना चाहते हैं इसको तो इसमें आप तो चार फंदे और डिशा और चिंड-1 तन में प्लस शकर सकते हैं या पिर 8 फंदे ब्लस कर सकते है जैसे भी आप बनाना चाहें बना सकते हैं अलिफ बना करने पर 11 gelecek नहीं हैं, में चरूर पर हमने 14 अगरा हम आप 15 कॉट 8 ड़ चाहिं इससट उसलें' तो सबसे पहले देखे हम यहां पर इसमें ग्रीन कलर से 30 फंदे डालेंगे, फंदे हमें सिंपल डालने हैं, सिंगल दागे से डालेंगे, तो यहां पर देखे, इस तरह से करते हुआ हमें 30 फंदे डालने हैं, यह देखीगा, तो यहां पर देखे, टोटल मैंने 30 फंदे डाल preset हैं आप दीहान से देखें Apollo भा पार ना हम hum हम पागार दोधार अदोर जेखी और पूरी why पूरी उल्टी बूलने ही देखिए हमने इस सलाई कंप्लीट कर ली आ देखिए उल्टी सलाई में आ गया है तो यहां पर देखिए फिर से हम बगार बुना एक फंदा उतारेंगे तो इधर हमें 16 फंदे रखने हैं तो देखिए एक फंदे को इसको भी काउंट करेंगे और एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, दस, क्यारे, बारे, तेरे, चौदा, पंदरा, सोला तो देखिए यहां पर हमने 16 फंदे इधर रख लिए हैं अब हमारी यहां पर देखिए लास्ट में 14 फंदे हैं देखिए अब इसमें से देखिए हम यहां पर कलर एड़ करेंगे जो हमने पिंक कलर अपना लिया है उसको हम यहां पर एड़ कर लेंगे यहां पर एक नौट बगा देखिए इस तरह से अब देखिएगा अब हम यहां से 12 फंदे बुनेंगे एक, दो, तीम, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, देस, क्यारा, बारा बारा पंदे हमने यहां पर बुन लिए अब यह जो दो पंदे हमारे एक्स्टा जो हमने रखते थे ग्रीन कलर से इनको इधर ही देने देंगे हम अब शलाई को टर्ण कर लेंगे स्लाई को टर्ण करने के बाद देखे इस फंदे को हम जो हमारा पहला बाला पंदा है इसको हम बगार बुना उतारेंगे अब यह वाले फंदे चो पिंक कलर से नजर आ रहे हैं इन्हें हम फंदों को उल्टा बुन लिएंगे यानिकि हमारे देखे 11 फंदे हैं इन्हें हम उल्टा बुलेंगे एक फंदा हमने इसमें से बगार बुना उतार लिया तो टोटल यहमारे 12 फंदे थे पिंक कलर से इनको हमने देखी यहां पर उल्टा बुल लिया अब धागा पीछे करेंगे क्रोस करके ग्रीन वाले धागे को आगे लाएंगे और जो बागी के फंदे हैं उन्हें भी हैं उल्टा बूलेंगे ये देखिए इस तरह से हमने सलाई कम्प्रीट कर ली अब देखिए उल्टी सलाई पहला फंदा बगार बुना उतारेंगे और जो भी फंदे हमारे ग्रीन कलर से नजर आ रहा हैं उन्हें ग्रीन कलर से बुनेंगे इस तरह से हमने ग्रीन कलर की फंदे ग्रीन कलर से बुनेगे अब देखिए धागे को क्रोस करते हैं पिंक कलर से फंदे बुनेंगे हमारे टोटल ये बारा फंदे थे, अब इसमें से हम यहांपर दस फंदे बुनेंगे, देखिए, दो फंदे हम यहांपर फिर से छोड़ देंगे, जैसे हमने दो छोड़े थे, हर बार हमें ऐसी दो-दो फंदे इदर छोड़ने हैं, फिर से यहांपर देखिए, इस फाले फं करीं क्लर के फंदेंगे और जो क्रिन के फंदें वो जूलाई को कम्प्लीट करेंगे और अब देखिए हम ऐस सिलाई किम्प्लीट कर ली आप टी सिलाय को दियान से देखिए पहला पंदा बगार गुना उतारेंगे आप देखें यहां पर एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ तस ग्यारा बारा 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 पंदे हमने गरीन कलर से बुन लिए अब इदर से हम चार पंदे इसमें फिर पिंक कलर के अड़ करेंगे यानि के हर चार अजाए के ब तो हमने चार पंदे पिंक कलर से बुनें, बाकि के फंदों में से हम फिर से वही लास्ट के दो फंदे छोड़ते हुए बुनेंगे, यह देखिए दो फंदे फिर से हम इदर छोड़ देंगे, और सलाई को टर्न कर लेंगे, एक फंदा बगार बुना उतारेंगे, और जो पि समय के इक फंदा आओं रिंगे उस नहरा है चेजिऺ असमें शचार हों फंदा प्र और तो पर जाएंगे उसी पांस बनाएंगे यह देखिए इस तरह से इस सलाई हमने कम्प्लीट कर ली अब फिर से देखिए चार सलाई हमारी यहां पर हो गई है तो चार सलाई एक बाद फिर से हम यहां पर 4 फंदे इसमें पिंक कलर के एड़ करेंगे तो देखिए 1 फंदा बगर बुना उतारेंगे अब देखें 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फंदे हमने यहां पर ग्रीन कलर से बुन लिए अब 4 फंदे पिंक कलर के एड़ करते हुए पिंक कलर से बनाएंगे और लास्ट में फिर से वो ही यहाँ पर तो फंदे छोड़ देंगे सलाई को टर्ण करेंगे और एक फंदा बगार बुना उतारते हैं जो जिस कलर से फंदे नजर आएंगे उसी से बना लेंगे इस तरह से हमने सलाई कंप्लीट कर लिए अबुल्टी सलाई एक फंदा बगार बुना उतारेंगे और ग्रीन कलर की फंदे ग्रीन कलर से बनाएंगे पिंक कलर की फंदे पिंक कलर से बनाएंगे ये देखिए इस तरह से हमने पिंक कलर से फंदे बुन लिए लास्ट में फिर से दो फंदे हम इदर छोड़ देंगे और सलाई को टरंड करेंगे एक फंदा बगार बुना उतारेंगे और जो कलर नजर आएगा हमें उसी कलर से फंदो को बनाएंगे ये देखिए फिर से हमार च्रपंदे गरीन अब क्रेंक से बनाएंगे यहरा ला्यान कि रचार पंदें फृरथग कर् wagon और प्रेश कर लेंगेई और दिए का एद्दाइए इसि तरह से बनाएंगे यह थे मीँदाएंगे यह translates करेंगे एक पंदा बगार बना उतारें और जो जिस कलर के फंदे नाजर आएंगे उसी से बनाेंगे तेदे च 지금까지 हमने कम्प्लीट कर ली उल्टी सिलाइए एक फंदा बगम उतारेंगे डिच यह विख फंदे हम जो कि रीन कलर से नजर ग्रीन कलर चुछार बनाएंगे पिंक कलर के फंदे पिंक कलर से बनाएंगे फिर से हम यहां पर दो फंदे छोड़ देंगे इधर देखिया इस तब बढ़ रले के और gig Te Sedona पर यहां को इस तरहका बगार बनाव तारेंगे पाकि ज़्यासे फंदेना था हैंगे उसी कलर से ब बगार बुना उतारेंगे और धागे को ऐसे साइड में ले आएंगे इस फंदे को वापस से हम इस नीडल पर लेंगे और अब देखिए हम चार पंदी यह पिंक कलर से बना लेंगे यानि कि अब हमारा यहां ग्रीन कलर आफ हो गया है अब जितने फंदे जहां तक भी हमें बनाने हैं पिंक कलर से बनाएंगे यह देखिए कर दो फंदे फिर से हमें दर छोड़ देंगी और स्लाई को ट्रेंड करेंगी एक फंदा बगार बुना उतारेंगी और जितने फंदे भी यह पिंक कलर के हैं सारे बुल देंगे देखिए इस तरह से अब सलाई को देखिए उरकी सलाई को दियान से देखिएगा एक फंदा बगार बुना उतारेंगे और यहां पर फिर से हम पिंक कलर से फंदो को बुलेंगे दो फंदे फिर से हम यहाँ पर छोड़ देंगे सलाई को टरंड करेंगे एक फंदा बगार बुना उतारेंगे बाके के फंदे बुन लेंगे देखें तो यहाँ पर इस तरह से यह हमारी पती कंप्लीट हो गई है अब देखें फिर से हम पस्ट्रॉसे कैसे स्टार्ट करेंगे उसको दियान से देखेंगा अगली पती को हमें कैसे स्टार्ट करेंगे वो दियान से देखेंगे आप लोग इस पंदे को हम ऐसे बगार बुना ले लेंगे धागा ऐसे करेंगे और green color के धागे से अब हम बागे के जितने भी पंदे हैं सारे बनेंगे जो पंदे हमने छोड़े थे उन्हें भी सब को हम इस सलाई में लेते हुए जाएंगे और पूरी सलाई हम green color के साथ बनाएंगे देखिए इस तरह से करते हुए तो यहां पर हमने जितने पंदे छोड़ेचे सब ले लिए यह दो पंदे यह भी हम ले लेंगे और पूरी सलाई हमने देखी है यहां पर गृरान से बुल लिए अब अब जैसे मैंने आपको फस्ट रॉस से बताई थी, ये सलाई पूरी उल्टी बुल लेंगे, उसके बाद फिर से हम ये पिंक कलर के साथ इस पत्ती को स्टार्ट करेंगे, जैसे हमने यहाँ पर बनाया था, वही रो आ गई हमारी फस्ट वाली रो, तो इस तरह से करते हुए देखिए, जब हम इसी पत्ती को रिपीट करेंगे, तो यहाँ पर हमारा देखिए, इस तरह से थालपोश ये बन जाएगा, देखिए, और बहुत ही प्यारा और आसान सा है, इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कलरा आप अपनी मर्जी के अड़ कर सकते हैं, और चैनल पर नए हैं, तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करें, और अगर आपको इसी तरह की और भी नए-ने थालपोश दीखने हैं, तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, आपके कमेंट्स का ज़रूर रप्लाइ करूंगी, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, एक नए डॉ मेंट्स तालपोश के साथ तब तक के लिए थैंक यू